डाक्टर पायल तडवी को अपनी जान देने के लिए उक्साया गया और इसके चलते देश के चार होनहार महिला डाक्टरों का नुक्सान देश को हो गया एक अपनी जान से चली गई और तीन उसका परणाम जीवन भर भुखतेंगी ये जो इनडारेक्ट किलिंग होती है या इनडारेक्ट हत्या होती है जो अपमानजनत तरीके से की जाती है इसका फिनोमिना या इसका जो परणाम है वो बहुत दुखत है देश के लिए और अर्थसास्त्री यानि जो इकॉनमिस्ट बताते हैं वो कहते हैं कि एक डॉक्टर को तियार करने में देश को उसके क्लास 1 से लेके, केजी से लेके और पीजी तक बनने तक लगबग साठ करोर रुपे खर्च करने पड़ते हैं 60 करोड रुपे में एक डॉक्टर त्यार होता है और वो पूरा अपना जीवन लगाता है तब जाके वो डॉक्टर बनता है और देश की सेवा के लाइक बनता है तीन जो लड़कियां हैं जिन्होंने उसको उकसाया और उसको अबद्र टिपनिया की और उसको डिप्रेशन में लाने का यानि मानसी रूप से उसे तोड़ने का जो काम किया ये जान के हुआ अंजाने में हुआ या उन्होंने को बच्चपन से सिखाया गया ये बड़ी अजीब सी बात है क्योंकि जो डॉक्टर है उन्होंने मेडिकल साइंस तो पड़ी चारों ने मगर वो मेकनिज्म ऑफ कास्ट नहीं पड़ पाए कास्ट का फिनोमीना अगर वो पड़ पाते और बावस आपकी किताब अनिलेशन ऑफ कास्ट अगर वो एक वार नेट पे देख लेते तो ना डाक्टर तरवी आत्मत्या करती और ना ही उन तीनों महिला डॉक्टरों की जो आरोपी है उनकी हिम्मत होती या उनका मन करता कि वो उसको उक्साए मैं समझता हूँ कि जाती का जो फिनोमीना है और जाती का जो सिस्टम है उसके आधार पे ना उक्साने वालों को और ना उसके जो रिल्ट भुखत रहें उनको ये पता है कि ये कैसे काम कर रही है अगर डाक्टर तडवी मेकनिजम आफ कास्ट भी पढ़ लेती जो कि थोड़ा सा है तो सायद वो देश के लिए बहुत अच्छा होता वो अपनी जान से ना जाती और देश की सेवा कर रही होती जिन्दा भी होती ये मेकनिजम आफ जो कास्ट है इसको समझना चाहिए डाक्टर तडवी या उस जैसी डाक्टर या बहुत सारे जो स्टूडेंट हैं बहुत सारे जो प्रॉफेशनल्स हैं जो पढ़ रहे हैं उन में से कुछ जाती के आधार पे आरक्षन या रिजर्वेशन या आरक्षन या रिप्रेजन्टेशन यानि कि अपने जितना भी उनका कास सिस्टम है उसमें जो लोग हैं संख्या हैं उनको रिप्रेजन्ट करते हुए वहाँ पर वो आते हैं और उनकी सीट वहाँ भूत फैमली से वो आई थी क्योंकि वो आदी वासी थी इसलिए भारत की पुरानी वासी थी और भारत की इंडिजन्यस थी यहीं की देखने वाली थी इसका बहुत गहरा संबन्दे इस बात से कि उसको जाती का सिस्टम समझना चाहिए था आग ऐसा ना हो इसलिए ये बच्चा है उसका 90% मार्क्स आया मगर उसका एडमिशन दिली में नहीं हो रहा है दिली का रहने वाला है दूसरा कह रहा है दूसके बच्चे के 95 आये मगर उसका बच्चे का दिली में एडमिशन नहीं हो रहा वो नौईटा उसको जाना पड़ेगा तीसरा कह रहा है कि उस उसे पूछा कि आप ये बताईए कि जिसके 85% नमर आए हैं क्या उसको पढ़ने का अधिकार नहीं है। तो आप ये मानते हैं कि देश के सारे बच्चों का पढ़ने का बराबर का अधिकार है। जब कॉलिज खोलने वाला कॉलिज नहीं खोल रहा है, यूनिवस्टी खोलने वाला यूनिवस्टी नहीं खोल रहा है, इसकूल खोलने वाला इसकूलों को नहीं खोल रहा है और इसकूलों को बंद कर रहा है, या सिक्षा को महंगा कर रहा है, जो देश का चलाने वाला है वो बच्चे को ज़्यादा मिली है, बहुत सालों से मिलती चली आ रही है, उसे जब पैदा होता है तो केल लेंग्विज मिलती है, किताबे मिलती है, बड़िया घर मिलता है, बड़िया एसी मिलता है, बड़िया पैसा मिलता है, उसे को टैंसर नहीं होती, सारे रिजदार उसके और जो बच्चा अपनी पढ़ाई को खो चुका है जिसके घर में पढ़ाई नहीं है जिसके घर में संसादन नहीं है लाइट नहीं है पैसा नहीं है खाने रोटी नहीं है वो भी पढ़ना चाहता है तो बड़ी बात यह है कि वो भी पढ़ना चाहता है आपका तो पढ़ी र आर्ब हुए और जगड़े कराया जा रहे हैं। आप जगड़ रहे हैं, आप यह नहीं सोच रहे हैं कि College खुलने चाहिए। तो कि अगर एक College है और वो देश के अंदर है तो उसमें सभी का परावर का धिकार है। उसमें अगर 100% वालों का है तो उसमें 33% वालों का भी है, 65% वालों का भी है, फिर percentage बटेगी, ऐसा नहीं हो सकता कि अगर एक समुधाय के लोग अगर उसमें 100 हैं और 100 के 100% नमब लिया है और वहां street 100 है तो उनको बिल जाए, क्योंकि ये injustice होगा, ये natural justice नहीं है, ऐसा होना च चाहिए कि सब के लिए college खुलें और college में vacancies हमेशा खाली रहें, student को ढूणना पड़े कि ये vacancies full हो जाए, क्योंकि देश की तरक्की के लिए सब को पढ़ाना आवश्यक है, आप दूसरा समझिए कि एक मा के 10 बच्चे हैं, और उस माने अपना सारा खाना, पीना, दूद, स बढ़िया हुआ, डिग्रियन ले ले के आया, और उस ही के साब से उसने कमाना भी सुरू किया, और वो प Theresa किमाके जब सुरू किया, तो बाकी जो 9 बच्चे उसके परिवार में हैं, वो कहते हैं हमें भी हिससा चाहिए, तो वो 10वा बच्चा कहता है, तुमें किस बात कैसा चाहिए पड़ा, लिखा, मैं सारे काम मैंने किए तुम तो नालाएक हो, तुम तो किसी काम के नही हो तुम कमाती भी नही हो देखो मैं income tax पर ही हूँ तो मैं तुम्हें क्यों क्यों दूँ जब तुमने कुछ किया नहीं तो दस्वे बच्चे को सोचना चाहिए कि सारे resources जो घर के थे वो आपको मिले है सारी चीजे सुविधा आपको मिली है, मा ने सारी चीजे आपको दिया है, मा ने partially की है, मा की कमी है मगर आपको सोचना है कि जो 9 बच्चे हैं उनको खाना चाहिए, पानी चाहिए, उनको कपला चाहिए, उनको जिन्गी चाहिए, उनको इजच चाहिए, उनको देश में सब्ची चाहिए जगणा होगा क्योंकि आपका अकेले का वो राइट नहीं है आपने नो बच्चों का भी खाना खाया है आपने नो बच्चों की सिक्षा भी ली है माने आपको दी है आप ना समझते हैं मान सकते हैं मगर कमी मा की हैं मगर आप समझदार हैं आपको वो करना पड़ेगा और आप किसी भी हलत में अपने घर के नो बच्चों को छोड़ नहीं सकते अगर आप छोड़ेंगे तो बहार से जो दुष्मन आएंगे वो अकेले आपको समझके खा जाएंगे नो बच्चे फिर आपकी मतद नहीं करेंगे क्योंकि आप उनको का जो मतलब है वो ऐसा नहीं है कि किसी बच्चे का अगर एडमिशन रिजर्विशन के आधार पे हो गया तो वो फिरी में पास हो गया यानि वो टेस्ट नहीं देगा एकजाम नहीं देगा या वो पढ़ेगा नहीं आरक्षन सिर्फ सीट का है 100 सीट है तो उस सीट मैंसे द कि नहीं है मतलब सीट मिलती है तो सीट पे कोई भी टीचर कोई भी प्रॉफिसर किसी भी स्टुडेंट को मिनीमम पासिंग मार्श के बिना पास नहीं करता यह नियम है आप पूरे भारत में एक बच्चा ऐसा मुझे बता दीजिए जो आरक्षन से सीट लेका आया हो रिज एसी है जिनके घर में खाने तक को नहीं होता या ओवी सी है जिनने एजू किसन का आज तक कुछ पता ही नहीं है या कोई इस्पेशल सर्विसिस का है या इस्पेशल क्या बोलते जगे का है हजारों तरह की आरक्षन है स्पोर्ट्स का भी आरक्षन होता है कोटा होता है इस सब तरह के स्टुडेंट होते हैं, जो नौन रिजर्व होते हैं, जो अनारक्षित होते हैं, जिनका रिजर्विशन नहीं होता है, वो भी फेल होते हैं, और जो आरक्षित हैं, और जो रिजर्व हैं, वो भी टॉपर होते हैं, क्योंकि ये डिपेंड करता है, कि टीचर आपक को कितना गेन करते हैं, कितना लिख सकतेंग इख सकते हैंteri मिहां बहुँ हुए बारती से पासिंग का या पास होने का कोई भी लिंक नहीं है करेंक। प्रितिमिनिद्ध का है जो वहाँ वो अपनी उपस्तिति धर्ज करा रहा हैं देश के नागरिक होने के नाति वो बेडेशी नहीं है इसी देश का नागरिक है बारती है ये बात बल्कुल इसपस्ट है और किलियर है अगर बच्चे को या आप student हैं आपको लगता है कि कास्ट के नाम पे आपको या reservation के नाम पे आपको class के इंदर कहीं परिशानी महसुस हो रही है या कहीं आपको लगता है तो आपको कास्ट सिस्टम समझना चाहिए basically समझना चाहिए भारत के सभी बच्चों को उनको सभी को annulation of class पढ़नी चाहिए मगर अगर वो नहीं समझते हैं क्योंकि कास्ट में दो तरह की बात होती है एक बच्चे को कास्ट का फायदा मिलेगा जो अपनी कास्ट को अपर बोलता है यानि जिसको सिस्टम में बनाया गया है उसने खुद बनाई है उसके जो ancestors हैं जो उसके पूरवज हैं उन्होंने कास्ट बनाई है और अपने लिए उन्होंने उसको उच्च कहा है दूसरी कास्ट जो उन्हों कहते हैं वो है down कास्ट यानि के नीचे कास्ट जिसके नुकसान होते हैं तो अपर कास्ट वाला तो कभी नहीं चाहेगा कि कास्ट की बात हो क्योंकि उसे फायदा होता है मगर जिसको कास्ट का नुकसान हो रहा है उसे कास्ट को समझा जरूरी है इसलिए अपनी सब्जेक्ट की किताब के साथ में एक एनिलेसन अफ कास्ट भी बावसा की किताब रखी है हिंदी में, इंगलिस में, माराटी में, सारी भासों में वो उपलब्द है, नेट पर है, पीडियेप में है कास्ट सिस्टम को जब आप पता करेंगे तो आपको पता चलेगा कि जिनके पीछे कास्ट की नाम लिखा होता है काष्ट सूचक जातियां लिखी होती हैं वो जातिवादी लोग होते हैं क्योंकि जातिवादी जो लोग हैं वो अपने नाम के पीछे जाति सूचक सद लगाते हैं अगर वो जाति सूचक सद लगाते हैं तो वो बीमार लोग हैं वो अपनी जाती पे घवन करते हैं और वो जातीवादी लोग है पुराने समय में किसी भी नाम के पीछे जाती सूचक सब्द नहीं होते थे जैसे बुद्ध के समय में जो नाम थे जैसे खुद बुद्ध का नाम था सिध्धात या उनके फादर का था सिध्धोदन या महा माया या पजापती गौत्मी है या अनुरुद है या आनंद है ये सारे नाम बड़े किलियर और होते थे चाहां देवदत है सिंपल नाम होते थे इनके पीछे जाती सूचक क्योंकि जाती बुद्ध के समय तक थी ही नहीं जाती बहुत बाद में बनी और जो नामों के पीछे जो जाती सूचक सब्दा हैं ये सिर्फ तीसरी पीडी सा हैं आप भारत में किसी भी आदमी का तीसरी पीडी का नाम पूछ लीजिए आपका नाम आपके फादर का नाम और उनके फादर का नाम, तो आपको पता चलेगा कि उनके फादर का नाम सिर्फ कनहिया था या तोता था, या मोड था या तोता मैना था या सरीता था बतलब पीछे जाती सूचक नाम उनके document में भी नहीं है ये 30 PD से लगबग आने सुरू है तो ये भारत में सिस्टम तेजी से अभी डेपलप हुआ है और जिन्होंने जाती सूचक सब्द पीछे लगा हैं उन्होंने जाती को आगे बढ़ाया है आपने जाती को आगे नहीं बढ़ाया है दूसरा आप ये ध्यान रखिए कि जाती जो है आप घवरायी मत क्योंकि जाती आपने नहीं बनाई अगर आपने जाती बनाई होती तो आप अपने लिए सबसे टॉपकी और सबसे उची और सबसे फुरूटफुल वाली और सबसे बड़ी अजाती रखते जिसके गुर्ण बड़े अच्छे माने जाते तो जाती आपने नहीं बनाई ये बात पुरूब होती है जाती जिन्होंने बनाई है उन्होंने अपने लिए अच्छी रखी आपके लिए खराब रखी आपके लिए बनाई है ताकि वो आपको खराब कहके गोजित कर सकें तो जाती अभी बनाया हुआ फरामिना है बहुत लेटेस्ट है कोई बहुत पुराना नहीं है पहली बात दूसरी बात यह है कि आप अपनी जाती के बारें भूल जाएए क्योंकि आपने खुद अपनी जाती नहीं बनाई आप जानते भी नहीं है इसलिए आपको पता भी नहीं होगा जब आपने बनाई ही नहीं है तो आपको उसकी इस्टी का भी पता नहीं है मगर आप सामने वाले की पूछिए आँखों में आँखे डालके पूछिए आप पूछिए ये जाती कैसे है इस जाती का नाम क्या है ये जाती कहां से आई अच्छा इसमें कैसे काम करती है आपके पूरवज़ी क्या थी उनके पूरवज़ी क्या थी और थोड़ा पीछे जाईए तो उनसे पूछिए कि ये बुद्ध के समय में क्या थे आप लोग या आप पूछिए कि असोक के समय में आप क्या थे या पूछिए कि आपकी दो साल पहले क्या थी मैंने बहुत लोगों से पूछा है तीन पीडी के बाद मैं कोई नाम भी नहीं बता पाता जाती मैंने बहुत लोगों से पूछी पता ही नहीं है किसी को के जाती क्या है क्या रही है लोग चिपकाए फिटते हैं और इसको जानते तक भी नहीं है कि ये कहां से आई कैसे आई बहुत ज़्यादा कहेंगे तो कहेंगे कि सास्तों में हैं तो मैं पूछता हूँ कि मैं सास्तों का नाम बता दो मैं ढूंड लूँगा उसमें अगर आपको दिक्कत है तो आप बताई तो सही कहीं नहीं आपको मिलेगी सब सारा खेल हवा में है तो आप इस हवा को समझे जब आप सामने वाले से पूछेंगे तो सामने वाले को पता ही नहीं है फिर आपको पता चलेगा रहे तो सारभावा में चलना है मामला कहीं कुछ है नहीं इसलिए जाती से डरी मत धवराइये मत पूछी आप, बरावर पूछी अब आप अपने महापुर्सों के बारे में जानिए आप जानिए जैसे डाक्टर तर्डवी को अगर ये पता होता कि उसके पर दादा दुनिया के सबसे बड़े डाक्टर थे उसको ये पता होता कि उसके पर चाचा दुनिया के सबसे बड़े सरजन थे तो वो कभी आत्मत्यागर फैसर नहीं करती भारत में बौधो के समय भगवान बुद्ध के समय बुद्ध को भैसज्य गुरू बुला जाता था भैसज्य का मतलब होता है औशदी को जानकार औशदी जानने वाला और उन्होंने बहुत सेवा की और उनके सिस्य थे जो तर्षिला यूनिवर्स्टी जो उस समय भारत में भुगा करती थी आज तो अफगानिस्तान है वो उस समय तो सारा देश हमारे पास था हम राजा थे तो उस समय जो जीवक नाम का सबसे टॉप का सर्जन था और सबसे टॉप का फिजीशन वो भगवान बुद्ध का सिस्य था उसने भगवान बुद्ध की एक वार महरम पर टीवी की और कैई राजाओं का उसने बड़ा उप्चार भी किया भणा पड़ा है त्रीपी टक उसमें जीवक के जितने भी धानते हैं वो सारे हैं और जीवक के जो सबसे बड़े माश्टर रहे हैं वो तो बुद्ध रहे हैं तो आपके चाचा आपके दादा यानि बुद्ध और जीवक जब महान फिजीशन और महान सर्जन हैं तो आप तो पैदाईशी रहे हैं आपको तो पता होना चाहिए कि आप कितने बड़े डॉक्टर रहे ह आप कितने बड़े सर्जन रहें फिर ऐसी बात आ रही नहीं ची मन में आप थोड़ा सा अपना कल्चर में अपनी हिश्टी में तुजागे देखो कि आप कितने बड़े क्या हैं और रही काबियत की बात आप से अगर कोई ये कहता है कि आप काबिल नहीं है बीस वार पढ़के आ चुका है उसकी मेमोरी ज्यादा रहेगी तो लिखेगा भी ज्यादा इसलिए कोई घबराने वाली बात नहीं जब आप बीस वार की किताब को रिपीट माल लेंगे तो आप मास्टर्स के मास्टर हो जाएंगे और काबलियत की जहां तक बात है तो इस बात को ध्यान रखिए कि आज की डेट में काबलियत पेड हो गई है यानि कि मेडिकल, इंजिनिंग या मेरेजमेंट की जो स्टुडेंट्स की जो क्लासिस हैं या जो उनकी एड्मिसंस हैं वो पैसे से हो रहे हैं यानि कि काबल आदमी या नाकाबल आदमी का तो मामला कहीं दूर दूर तक है नहीं पैसे हैं आपके बास तो आप काबल हो सकते हैं आप डॉक्टर बन सकते हैं पहली बात, दूसरी बात यह है कि उनको यहां एडिमिशन नहीं मिलता नाकाबिल लोग वो काबिल बनने के लिए रस्या जैसे कंटी में चले जाते हैं और रस्यान भासा में डिग्री लेके आ जाते हैं आपको बहुत सारे केस मिलेंगे जिन्होंने रस्यान भासा में डॉक्टरेट की हुई है और यहां उनको के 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 भी नहीं पता है और वो यूरोप में चले जाते हैं अमरीका में चले जाते हैं यहां के लोग पढ़े लिखे तो उनको वहाँ दुबारा टेस्ट देने पड़ते हैं वो यहां की डिक नहीं मानते हैं काबलित मानते हैं यहां की पहले तीसरी बात कि अगर यहां के डक्टर्स यानि के जो नौन रिजर्ब डक्टर हैं अगर वो सारे काबिल होते और काबलियत में होते तो यहां के लोग विदेशों में उप्चार करने ना जाते या बाहर पढ़ने नहीं जाते विदेशों में जाते हैं यहां के बड़े बड़े लोग क्योंकि यहां के काबियर जो जनर्ल के डॉक्टर है निया भर के लोग यहां आते थे पढ़ने के लिए और सेखने के लिए तो काबलियत तब थी जब आपके पढ़ दादा पढ़ाते थे और जब आपके पढ़ दादा पढ़ जाचा बढ़े बढ़े डॉक्टर हुआ करते थे और अगर आपको लगता है कि रिजर्ब लोगों में काबलियत नहीं है ये अच्छे डॉक्टर या अच्छे जीनियर या अच्छे प्रॉफसरल नहीं बन सकते हैं तो आप फिरी हैं भारत के अंदर कोई जबर जस्ती नहीं है कि आप उनसे इलाज कराएं या आप उनसे काम कराएं आप खुद कर रहें अपने किजी ढूंडने जाके जो आपका रिजदार है ढूंडने कोई जबर जस्ती तो नहीं है तो आपको दिक्कत क्या है वहिए उनके लोग उनसे इलाज करा लेंगे आप मत कराईए तो इसलिए आपको काबलिस से उनकी नाकाबलिस से परसान भी नहीं होना चाहिए ये बात समझना चाहिए और सबसे बड़ी बात यह है कि जो अपने आपको काबल डॉक्टर कहते हैं वो कर क्या रहे हैं अधिकतर लोग यहां से डिग्री लेते हैं और यहां से एस्केप कर जाते हैं साथ करोड का चूना लगा के भारत को एक साथ निकल जाते हैं साथ करोड में गौर्बर्मेंट औफ इंडिया उसको एजिनियर डॉक्टर बनाती है बच्पन से ले गया तक और वो एक जटके में भारत को लात मार के और चला जाता है और पूरी जिनकी बाहर रहता है और वहां डॉलर और पॉर्ण और यूरो वहां कमाता है और हम को क्या कहता है कि हम यहां अच्छे लोग नहीं है अरे तुमने यहां से resources लिया, तुमने यहां सारा महरत की, हमने तुम्हारे लिए सेवा की, सारा हमने system बनाया और तुम हमारे देश को छोड़ के चलेगे तो थोड़ा तो सोचो कि तुम काबियत की बात करते हो तो तुम कितने काबिय हो और वहाँ जाके गुलामी करते हो तुम क्या बनते हो उन में सर्जरी नहीं मिलती है उनको फिजिशन नहीं मिलते हैं उनको पीछे रखते हैं उनको साइड वोपउ में रखते हैं एक एक चीज का नेट पर आपको पता चलेगा कि हमारे यहां के डॉक्टर्स जो काबिल डॉक्टर्स जो होते हैं नौन निजरवारे उनके साथ में ऐसा वेव करते हैं जैसे यहां के लोग वार्ड बॉय के साथ करते हैं तो काबियत की बात को कहना थोड़ा सा अजीव सा है क्योंकि आप जो बुद्ध के और आप जो जीवक के सिस्से रहें या उनके बेटे रहें हैं तो आपको ये confidence आना चाहिए कि आपका पूरा का पूरा जीवन इसमें गया है और आप बहुत पुराने इसके जानकारे और बहुत पुराने इसमें जानते हैं अब आप करेंगे क्या अगर आपको लगता है कि कहीं कोई आपको पितारना दे रहा है या आपको पितारित कर रहा है तो आप मुस्करा के वहाँ छोड़ दिए क्योंकि आप अपने हिस्टी में जाएए, आप बहुत काबिल हैं, आप यकीन मानिये कि आपको आज मौका मिला तो वो डर गए क्योंकि बुद्ध ये बताते हैं, अभी दमवपीटक में 121 तरह का मूड होता है, यानि माइंड होता है, जो 52 टाइप की मैट्रिल से मिल के बनता है, यानि कंडिशन से मिल के बनता है उसमें कंडिशन ये भी है कि अगर आपको कोई पितालित कर रहा है या आपको कोई टीज कर रहा है या आपको कोई उलाना दे रहा है या आपको कोई मांची रूप से तोड़ने कुछ कर रहा है तो वो व्यक्ती बहुत डर गया है आपसे डरा हुआ व्यक्ति सामने वाले को चड़ाता है परिशान करता है उसके अंदर का डर है तो आपकी काबलियत से और आपकी समझ से और आपके आगे बढ़ने से वो डर गया है और डर से ऐसी हरकत कर रहा है तो डर हुए आदमी पर हमेंसा करोना करनी चाहिए तुम्हारा भै दूर हो और तुम अभै हो जाओ ये बुद्ध की नीती है ये भारत की नीती है इसलिए आप ये माने कि जब कोई आपको इस तरह से पतालत कर रहा है या आपको बार बार टीज कर रहा है तो वो आपसे डरा हुआ है आप उसके लिए मुस्क्रा के करना करें और एक प्रेयर करें कि इसका भला हो और इसका मंगल हो इसलिए ये बात अच्छी तरह से समझ लें इसके बाद भी अगर वो ना मानें तो आप अपने जैसे लोगों को महां ढूंड लें और आपके जैसे जो रिजल लोग हैं वो मिलेंगे उनसे बातचीत करें एक अपना प्यारा सा परिवार वहां बना लें और कोई समस्य है तो उसको वाटसेप पर या फेस्वूप पर डालते रहें हजारों गुरूप हैं जो आपकी हेल्प करने के लिए हैं क्योंकि आत्मत्य करना या मरना आपका सॉलूशन नहीं है आप भारत के बहुत पुराने काबिल लोग रहें हैं इसलिए आपको सोभा नहीं देता कि कोई इधर उधर का कोई आपको टीज करें और आप अपनी जान दे दें नुकसान करें सोसाइटी का और देश का उसके लिए जरूद नहीं है ये बात इसपष्ट हो जाती है कि एगर तीन महिला डॉक्टर एक महिला डॉक्टर को अगर प्यतारित करती हैं और उकसाती हैं और उसको आत्मत्य लिए मजबूर करती हैं कैई केसों में ऐसा हुआ है तो आप एक बात ये समझेए कि एक तो वो आपको भारतिय नहीं मान नहीं है तो दोनों में से एक भारतिय नहीं है क्योंकि अगर चारों भारतिय होती हैं तीनों महिला वो भारतिय होती हैं डाक्टर पाइल तर्वी भारतिय होती तो उनका जगड़ा नहीं होता, एकी देश के हैं तो उन मेंसे कोई भारतिय नहीं है ये बात पिलthinkर क्लियर जाती है फिर वो अगर एकी रिलिजिन के पिर भी प्तारित कर रहे हैं और हम विपस्टना के थ्रो भी देखते हैं कि मानव अगर मानव की हत्या करता है तो जिंदगी में कभी उसको और उसके परिवार को चैन नहीं मिसकता बहुत लोग की हत्या होती है तीन महिलाओं ने अगर एक महिला को मारा जो महिला मरी है उसका परिवार तो परिशान रहे गए रहेगा मगर इन तीनों महिलाओं का इन तीनों का अवी जीवन अवीची ननरक हो जाएगा अवीची नरक उस अवस्था को बोलते हैं धम के अंदर जिसमें करोडों साल लग जाते हैं उसको ठीक होने में वो परिवार तक असर जाता है तीन परिवार उनके परिवार आपको बेसक कोड छोड़ दे आपको सारे सबुत आपके अगेंश चोड़ जाए आपका मन जानता है कि आपने क्या किया है क्या नहीं किया है किसी भी व्यक्ति को अगर कोई मनुस से अगर एक उसका मन भी दुखाता है वो उसके मानसिक हत्या होती है उसको कड़वे वचन बोलता है वो उसकी वचन की हत्या होती है और कामिक रूप से अगर उसकी जान लेता है तो वो उसकी कम की यानि कारेक रूप से हत्या होती है आपने तीनों रूप से उसकी हत्या की है दुनिया की सारी अदलत आपको बरी करते हैं मगर नेचर आपको कभी बरी नहीं करेगी वो कभी छोड़ीगे, आपका परिवार हमएसा अवीची नरकी एस्तिती में रहेगा इसलिए आपको सोचना चाहिए भारत की तरकी के लिए कितनी बड़ी वाधा आपने कर दी भारत में कितना काम वो लोग करती है, आप कितना काम करते है चारों डॉक्टर मिलके कितनी लोग सेवा करती कितने लोगों पैस का फरक पड़ेगा इसको समझे भारत अगर इसी तरह से जाता रहेगा और आप ये मान सकता क्योंकि ये मान सकता जाहिज सी बात है कि आपकी बच्पन से आई हुई है तो आपको किसी बड़े ने आपने दी है किसी बड़े ने आपको ये जाती वाली मान सकता दी है उस बड़े की कमी है कितना नुकसान है कि अगर देश पढ़ेगा नहीं और इसी तरह से करेगा तो बड़ेगा नहीं बड़ेगा नहीं तो किसे लड़ नहीं पाएगा एक दिन ऐसा भी आएगा हम चीन से और अमरिका से टकल लेने की बात करते हैं हमको नेपाल भी हरा जाएगा नेपाल जैसे देश के गुलाम बन जाएंगे अगर हम इसी हलत में चलते रहे तो इसको सोचिए इसको समझिए रा के हर व्यक्ति को बरावर समान और भाई और बहन समझा जाए वरना गड़्दा जो दूसरों के लिए खोदता है यह गारंटी है कि एक ना एक दिन वो उसमें गिरता जरूर है यह प्रकृति का नियम है मैं डॉक्टर पायल तडवी के इस कदम का कभी भी साथ नहीं दूँगा हमारे जैसे लोग कभी साथ नहीं देंगे कि उसने यह कदम जो निगरी उठाया मगर उसकी अज्यानता करन यह कदम उसने उठाया अगर वो जानती अगर वो कास सिस्टम को जानती और वो थोड़ा उसने अध्धन किया होता तो वो strong होके निकल गया आती और देश की अच्छी सेज़ सेवा किती आप सब खुब देश की सेवा करें एनिलेशन कास्ट को एक वाज जरूर पढ़ ले कोई दिक्कात हो हमारे जैसे लोगों से आप संपर करें phone करें, mail करें facebook करें, बहुत लोगें, हजारो लोग बिखरे पड़े हैं, जो बहुत positive energy के हैं और जो देश के लिए अपनी जान देरिंग ले त्यार है, आप उनसे मिलें समस्या का समधान जरूर होगा और हम जाती वाज से लड़ते हुए जाती को हम पीछे होगे यह बताना चाहिए, तो जाती बहुत तेसे जाएगी धन्यवाद